जय हिंद दोस्तों। आज की सुबह एक शानदार खबर के साथ शुरू हुई है। एक ऐसी खबर जिसे सुनकर हर भारतीय का सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा। सोचिए, अगर bharat के पास ऐसी ताकतवर मिसाइल हो जो दुनिया के किसी भी कोने को निशाना बना सके। जी हां, हम बात कर रहे हैं bharat की सबसे घातक और विनाशकारी मिसाइल Agni six की, जिसके लिए bharat सरकार और D R D O ने इस मिसाइल को लेकर एक ऐसा फैसला लिया है कि अब पूरी दुनिया को पता चल गया कि bharat ने Agni छह missile बना ली है और bharat इसका बल्क क्वांटिटी में प्रोडक्शन भी शुरू करने जा रहा है। क्या है पूरी खबर, चलिए जानते हैं विस्तार से। जब तक आप भी अपने देश के वैज्ञानिकों के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में मिली रिपोर्ट्स के अनुसार bharat सरकार ने Agni six missile की Hardware File को मंजूरी दे दी है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये Hardware File क्या होती है और इसका मतलब क्या है। दरअसल जब किसी मिसाइल का डिजाइन तैयार हो जाता है तो अगला कदम होता है उसे हकीकत में बदलने का। इसके लिए जो भी तकनीकी सामान, कलपुर्जे और विशेष सामग्री चाहिए होती है, उसकी पूरी जानकारी को Hardware File में शामिल किया जाता है। ये फाइल तभी सरकार को सौंपी जाती है जब वैज्ञानिकों ने डिजाइन के हर पहलू पर काम कर लिया हो और अब उत्पादन के लिए तैयार हो। और जब D R D O ने bharat सरकार को ये फाइल सौंप दी है तो इसका मतलब साफ है कि D R D O के वैज्ञानिकों ने Agni six के डिजाइन को तैयार कर लिया है और अब इस प्रोजेक्ट को उत्पादन में लाने का समय आ गया है। इस प्रोजेक्ट के लिए bharat को पूरी दुनिया से दबाव भी झेलना पड़ रहा है, खास तौर पर पश्चिमी देशों से। कई पश्चिमी देश नहीं चाहते कि bharat के पास इतनी लंबी दूरी तक मार करने वाली घातक मिसाइल हो जो सीधे उनके देशों तक पहुंच सके। ये देश नहीं चाहते कि bharat इतनी बड़ी सैन्य शक्ति बन जाए कि उनके लिए चुनौती बन जाए। खासकर यूरोपियन देश और अमेरिका जैसे देश इस पर अपनी नजरें गड़ाए हुए हैं। लेकिन दोस्तों, इस दबाव का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि bharat आज उस मुकाम पर पहुंच गया है जहां उसके सैन्य विकास को लेकर दुनिया सजग हो चुकी है। पहले जो देश bharat को हल्के में लेते थे, आज उन्हीं देशों को हमारी बढ़ती ताकत का डर सता रहा है। ये हमारे लिए गर्व की बात है कि आज हमारा देश ऐसी मिसाइल बना रहा है जो उसकी सुरक्षा को एक नए स्तर पर ले जाने में सक्षम होगी। अब सबसे महत्वपूर्ण सवाल यह है कि आखिर इस मिसाइल की रेंज कितनी होगी। D R D O ने अब तक इसकी सटीक जानकारी नहीं दी है, लेकिन एक्सपर्ट्स का मानना है कि Agni six की रेंज दस हज़ार से पंद्रह हज़ार किलोमीटर तक हो सकती है। इसका मतलब यह है कि bharat के पास ऐसी शक्ति होगी जो पृथ्वी के किसी भी कोने तक पहुंच सके।
यह मिसाइल bharat की सुरक्षा के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण होगी, खासकर अगर भविष्य में कोई बड़ा युद्ध होता है। कुछ विशेषज्ञ मानते हैं कि तीसरे विश्व युद्ध की स्थिति में bharat को चीन से ही नहीं बल्कि यूरोप और पश्चिमी देशों से भी खतरा हो सकता है। इसलिए इतनी लंबी रेंज की मिसाइल होना bharat की सुरक्षा को और मजबूत बनाएगा। Agni 6 सिर्फ लंबी रेंज वाली मिसाइल ही नहीं है, बल्कि यह मिसाइल परमाणु और गैर परमाणु दोनों प्रकार के हमले करने की क्षमता रखती है। इससे यह सुनिश्चित होता है कि bharat किसी भी स्थिति में दुश्मन को मुंहतोड़ जवाब देने में सक्षम रहेगा। तो दोस्तों सोचिए, जब Agni 6 missile bharat के पास होगी तब दुनिया के सबसे ताकतवर देशों की नजरें bharat पर होंगी। दुनिया हमें एक नई ऊंचाई पर देखेगी और bharat का वैश्विक स्तर पर सम्मान और बढ़ेगा। ये कदम हमारे देश को एक सुपर पावर के रूप में स्थापित करने की दिशा में बहुत बड़ा कदम है। अब आप ही बताइए, Agni 6 की रेंज कितनी होनी चाहिए? क्या ये कदम bharat को वाकई एक नई ऊंचाई पर ले जाएगा? और क्या हमें और ताकतवर मिसाइलों को बनाना की ज़रूरत है? कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दें और अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय bharat.